Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Friends, welcome back in my YouTube channel Study Education with Amit sir. Today I will discuss class 12th important topics for upcoming boards physics. Okay, हम लोग डिस्कस करेंगे बोर्ड से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे और आपको लगातार वीडियो बोर्ड से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन होंगे उसको अपलोड करते रहेंगे, जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे for the CBSE board and UP board. Okay, तो let start. Then my first topics is electric field. Okay, तो electric field, sorry electric field. अब what is the electric field? अब देखिए, सपोज यहाँ पे हमारा करंट हो रहा है तो इसके चारों तरफ की फील्ड को हम लोग क्या कहते हैं, Electric Field कहते हैं, मतलब इलेक्ट्रिक के चारों तरफ की फील्ड को। ओके, तो let I will be explain every area of the electric is called, sorry, every area the electric when where its power cover, its power cover is called the electric field. Electric, sorry, electric field. Okay, जहाँ तक इसका एरिया कवर करता है, मतलब ये जहाँ तक इसका पावर रहता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, Electric Field कहते हैं। इट्स मीन, देखिए सपोज ये हमारा इलेक्ट्रिक करंट है, ये इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा है, तो इसका रेंज जितना होगा यहाँ तक इसका रेंज होगा देयर, यहाँ तक कि यहाँ तक इसके अंदर अगर कोई आएगा तो उसको करंट लगना स्टार्ट हो जाएगा। ओके, तो इसका अगर पूरा फील्ड मानेंगे तो जहाँ तक इसका करंट पूरा प्रभाव दिखाता है, मतलब इफेक्टिव ही होता है ना, तो उसके पूरे एरिया को हम लोग क्या कहते हैं, Electric Field हम लोग कहते हैं। Okay, the next topic is electric flux. Second topic electric flux. Electric flux. Okay, what is the electric flux? देखिए अब electric flux, number of electric field, जो भी नंबर रहेगा डिफिनीशन बता रहे हैं, number of electric field line passing line passing through a given through a given area, जिस एरिया से ये पास करेंगे given area, when electric, when या इलेक्ट्रिक हेल्ड, इलेक्ट्रिक हेल्ड या हेल्ड लिख सकते हैं, normally is called, is called the electric flux, electric flux. Okay, then he represent, he represent phi E electric flux. Okay, इसको हम लोग किससे रिप्रेजेंट करते हैं, फाई ई से रिप्रेजेंट करते हैं। तो what is the formula of, अब इसको पहले समझ लीजिए, नंबर ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, ये फील्ड हो गया हम लोग का, इसमें number of electric field line, इसमें एक कोई भी रे जो पास करते हैं एक लाइन में, एक लाइन में यहाँ पे जो रे पास करते हैं, इनको रोकने की, रोकने के लिए मतलब यहाँ पे एरिया दिया था, इनको जाने के लिए जो भी जगह होता है या इनको रोकने का काम करता है, उसी को नॉर्मली जो होता है ना, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड, हम लोग सॉरी Electric Flux कहते हैं। ओके, हेल्ड नॉर्मली जो भी करते हैं उसी को हम लोग Electric Flux कहते हैं। तो what is the formula, formula हम लोग लेट स्टार्ट करते हैं। तो फार्मूला होता है phi E equal to E into D S. देखिए अब वेक्टर के फॉर्म में लेंगे, वेक्टर के फॉर्म में तो vector phi E equal to vector E dot D S, okay, vector D S. इसको हम लोग एक और रूप फॉर्म में लिख सकते हैं। नेक्स्ट फॉर्म क्या होता है, फाई ई इक्वल टू होता है E into S cos theta. Okay, ये भी इसका फॉर्मूला होता है, क्योंकि डॉट हमेशा किस में आता है, कॉस में आता है। इसका नॉर्मली फॉर्मूला ये वेक्टर रूप है, वेक्टर रूप इसके बाद आता है, उसके बाद हम लोग इसको अगर वेक्टर हटाएँगे तो इसका हम लोग थीटा में लेंगे तो कॉस थीटा होता है। एक चीज़ और देखिए, इसका मैक्सिमम, मैक्सिमम वैल्यू कब होती है, मिनिमम वैल्यू कब होती है। फर्स्ट ऑफ ऑल व्हेन, जब theta equal to zero degree हो, यहाँ पे थीटा इक्वल टू जीरो होगा, तब देखिए phi E equal to, sorry phi E equal to E into S cos zero. तो cos, what is the value of cos zero, cos zero का वैल्यू वन होता है, तो होगा phi E equal to E into S, okay, या ई डॉट एस, ये फार्मूला होगा, ये मैक्सिमम होगा, मैक्सिमम। सेकेंड होता है, सेकेंड देख लीजिए, when Theta equal to 90 degree, जब 90 डिग्री लेंगे तब क्या होगा इसका वैल्यू, तो फाई ई इक्वल टू होता है E dot S cos 90 degree. तो कॉस 90 डिग्री की जो वैल्यू होती है ये होती है ज़ीरो, तो इस it's mean phi E equal to क्या होगा, ऑल टू ऑल ज़ीरो हो जाएगा। ये मिनिमम होगी, ठीक है, मिनिमम वैल्यू होगी Electric Flux की। नेक्स्ट थर्ड पोजीशन देख लेंगे। थर्ड पोजीशन क्या होता है, when theta equal to 180 degree, जब हम थीटा के वैल्यू 180 डिग्री लेंगे तब क्या होता है, phi E equal to E dot S cos 180 degree. It's mean जो कॉस 180 डिग्री है ना, इसकी वैल्यू माइनस वन होती है। Okay, then phi E equal to ये पूरी टोटल वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस हो जाएगा, minus E dot S. Okay, ये हम लोग की पूरी वैल्यू हो जाती है। पहला होता है जब थीटा इक्वल टू जीरो लेंगे तब वन आ जाएगा, मतलब ये पूरा वही रहेगा जिसकी value E into S, S मतलब एरिया हो जाएगा, E E equal to electric field हो जाएगा। जब इसका theta equal to 90 degree लेंगे तब इसको जीरो हो जाएगा, जब 180 डिग्री लेंगे तब ये माइनस में रिप्रेजेंट करने लगेगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, गॉस, गॉस थ्योरम किसे कहते हैं इसके बारे में हम लोग देख ले रहे हैं। ओके, गॉस, Gauss law किसे कहते हैं, Gauss, let start Gauss law. Okay, what is the Gauss law? It's mean जो एरिया होता है ना, ये स्फेरिकल ले लीजिएगा, स्फेरिकल, लेट स्टार्ट स्फेरिकल, एक पॉइंट से इस किसी भी एरिया में, यहाँ पे जो एरिया होगा यहाँ से जितना भी Electric Flux निकलेगा, Electric Flux क्या होगा, थ्रू पासिंग होगी इसके एकदम क्लोज से ना, तो जितने टाइमिंग में पासिंग होगी ना उसी को हम लोग क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिक सॉरी Gauss law कहते हैं। It's mean, चलिए हम लोग बताते हैं आपको क्या कहते हैं। देखिए, the total, the total electric flux through a surface, sorry a close, closed surface is equal to 1 upon epsilon 0 times, ठीक है, ये याद रखिएगा, charge enclose within it, ठीक है। इट्स मीन ये हो जाएगा जो हम लोग स्फेरिकल लेके रहेंगे, स्फेरिकल जो लिए हम लोग, ये यहाँ पे एक पॉइंट सेंटर से, इसके पॉइंट सेंटर पी से, इसमें जो एरिया है, जितना Electric Field, Electric Flux जितना भी क्लोजली पास होगा, जितना भी होगा इस एरिया से, सरफेस से जितना भी पास होगा, उसका वन अपॉन एप्सिलॉन ज़ीरो गुना होता है, मतलब उसका वन अपॉन एप्सिलॉन टाइम्स जो चार्ज होता है, चार्ज का होता है। इट्स मीन्स फार्मूला से हम लोग आपको बता दे रहे हैं, इसका फार्मूला होता है फाई ई इक्वल्स टू, ये जो चार्ज हो गया क्यू, ये कितने टाइम्स है, वन अपॉन एप्सिलॉन टाइम्स है। ओके, आई होप समझ में आ रहा होगा। समझने का मतलब ये हो जाएगा कि जो Electric Flux है ना, इलेक्ट्रिक जो फ्लक्स है phi E, okay, Electric Flux जो होता है इसमें जितना चार्ज पास होगा, जो चार्ज पास होता है क्यू, इसका कितना टाइम्स होता है, वन अपॉन एप्सिलॉन टाइम्स होता है। ओके, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, Gauss law कहते हैं। चलिए इसको हम लोग डिराइव करके दिखा रहे हैं, एक बार और एक्सप्लेन कर रहे हैं, भी ध्यान से देखिएगा क्या होता है। ये जो फाई ई है ना, फाई ई, इसका मतलब ये हो जाएगा Electric Flux, जो Electric Flux है, जो इस एरिया में जो Electric Flux है ना, वो इसमें से पास जो हो रहा है, इस एरिया से जो पास हो रहा है जितना भी Electric Flux, इसमें आवेश जो होता है, सॉरी जो चार्ज होता है, चार्ज क्यू का वन अपॉन एप्सिलॉन टाइम्स बराबर होता है। देखिए इसमें दिया है the total Electric Flux through a close surface, जिसमें इसमें जितना भी टोटल Electric Flux है ना जो पास कर रहा है, पास कर रहा है ना किसमें, क्लोजली सरफेस, जो सरफेस से पास करता हुआ जा रहा है, इज इक्वल, जो Electric Flux हुआ सरफेस से जो पास हो रहा है, इज इक्वल किसके इक्वल है, देखिए is equal to one upon epsilon zero गुना टाइम्स चार्ज इनक्लोज, जो चार्ज है ना इसका वन अपॉन एप्सिलॉन टाइम्स है। ओके, आई होप यू अंडरस्टैंड। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, इसको हम लोग डिराइव करके आपको शो करते हैं। तो लेट्स प्रूफ, अब इसको हम लोग प्रूफ करते हैं, how to proof it. Okay, तो consider, consider an isolate positive charge at the centre, centre of spherical, या इसको हम लोग कह सकते हैं स्फेरिकल बॉडी, या इसको हम लोग एक और नाम दे सकते हैं, इसको हम लोग कह सकते हैं कि जो गास, गास सरफेस है उससे हम लोग रिलेटेड इसका ले सकते हैं। इसमें इट्स मीन, अब इसको हम आपको दिखा रहे हैं, थोड़ा देखिएगा, लेट्स सी इट।
ये जो हम लोग का जो स्फेरिकल है, जो गासी पृष्ठ है, मतलब गासी सरफेस है, इस पॉइंट से, पॉइंट सेंटर से, इसके सेंटर से हम लोग पॉइंट पी मान लीजिएगा, इसके चारों तरफ अराउंड चारों तरफ एरिया से हम लोग क्या करते हैं, Electric Flux इसको थ्रो करता रहेगा, Electric Flux हमेशा थ्रो करता रहेगा। एनी वन एरिया, मतलब किसी भी एक एरिया की तरफ से हम लोग इसको फाइंड आउट करेंगे। तो हम लोग यहाँ से एक फाइंड आउट कर रहे हैं, ओके, इसी एरिया पे हम लोग फाइंड आउट कर रहे हैं। इसका, इसको हम लोग एरिया को मान लेंगे डी एस, छोटा है तो डी एस ले लेंगे, ऐसे छोटा छोटा करके बहुत ही चारों तरफ से लेंगे तो ये इसका इंटीग्रल करेंगे तो हम लोग इसका बड़ा हो जाएगा। इसका जो एंगल होगा थीटा इक्वल टू क्या होगा, जीरो। इसमें जो पास करेगा, यहाँ से पास करता रहेगा Electric Flux, देखिए Electric Flux एक दूसरे को पास करेगा तो इनके बीच का जो एंगल होगा बहुत ही छोटा होगा, मतलब थीटा इक्वल टू जीरो के हो जाएगा। अब देखिए ये जो इलेक्ट्रिक, Electric Field निकल रहे हैं, ई निकल रहे हैं, ये डायरेक्शन इसका इधर ही है और ये क्या हो जाएगा, ये डी एस हो जाएगा, ये दोनों वेक्टर फॉर्म में हो जाएगा। इसका पॉइंट हम लोग पी ले लिए, थीटा इक्वल टू कितना होगा, जीरो हो गया। तो चलिए हम लोग इसको बताते हैं आगे कैसे क्या होगा, इसको लिख लेंगे थोड़ा सा इसके बारे में। क्या होगा, कंसीडर अ स्मॉल एरिया, जो स्मॉल एरिया लेंगे यहाँ से, consider a small area element of the spherical, जो स्फेरिकल से हम लोग स्मॉल एरिया लिए हैं इसको हम लोग डी एस मान लिए, वेक्टर डी एस ले लेंगे। ओके, द इलेक्ट्रिक, अब देखिए इलेक्ट्रिक क्या हो गया, फ्लक्स। अब Electric Flux इसमें हम लोग क्या करेंगे, थ्रो करेंगे, थ्रो कर रहे हैं ना, through the small area, a small area elect elements, जो एलिमेंट्स इसमें जितने भी Electric Flux जो पास कर रहे हैं इज गिवन बाय। अब लेट स्टार्ट, देखिए अब इसमें, अब ये इंपॉर्टेंट टॉपिक आ गया, इतना तो हम लोग को जानते हैं। अब देखिए मेन ये यहाँ से अब स्टार्ट शुरू होगा, इसको हम लोग सेकेंड पार्ट में कर लें क्योंकि हम लोग एक ही में इसको कवर कर लिया जाएगा। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। क्या होता है, I know कि मतलब Electric Flux का फार्मूला क्या होता है, phi E equals to E into D S cos theta, that is the formula of Electric Flux. Do you know when ये छोटा छोटा है तो हम लोग इसका इंटीग्रल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। या इसको हम लोग लिख सकते हैं phi E equals to E into D S. हम आपको दोनों तीनों फार्मूला आपको दिखाए थे, तीन फार्मूला, जब थीटा लेके चलेंगे तब विदाउट थीटा भी और एक और तरह, ठीक है। तब क्या होता है, Electric Field at the point, at point, जो ये पॉइंट है इस पॉइंट पे Electric Field क्या होगा, पॉइंट पी ऑन द, अब देखिए इस पॉइंट पी पे Electric Field क्या होगा, एंड सरफेस डिस्टेंस इसका ले लेंगे, सॉरी इस सरफेस से हम लोग डिस्टेंस इसका आर लेंगे, point P on the surface Surface sorry at a distance, surface at a distance r from किससे, सेंटर से। जो सेंटर से इसका जो हम लोग क्या लिए सरफेस से जो पॉइंट, सॉरी पी से इस पॉइंट तक हम इसका एरिया जितने सॉरी डिस्टेंस लिए वो किसको लिए, कितना लिए हम लोग आर डिनोट किए हैं, स्मॉल आर, ये याद रखिएगा ये स्मॉल आर होगा। Then the formula of electric field, आप लोग फार्मूला Electric Field का आप लोग पढ़ चुके होंगे, ये शॉर्ट फार्मूला लिख रहे हैं। तो होता है क्या, E equals to one upon four pi epsilon zero into Q upon R square. ये किसके लिए अप्लाई होता है ये भी आप लोग जानते होंगे, क्योंकि जब सिंगल चार्ज होगा, सिंगल इसमें होता है चार्ज, उसके लिए अप्लाई करते हैं। मतलब सिंगल एक पॉजिटिव चार्ज हो या एक नेगेटिव चार्ज हो, तो एक चार्ज के लिए हम लोग ये फार्मूला शो करते हैं, क्यू इक्वल्स टू अनदर दो चार्ज आएगा तो E equal to one upon four pi epsilon zero Q one Q two upon R square हम लोग शो करते हैं। ओके, इसको हम लोग इक्वेशन फर्स्ट मान लेंगे, लेट स्टार्ट, इसको इक्वेशन फर्स्ट मान लेंगे, इसको सेकेंड मान लेंगे। Okay, have you know, I hope you try to understand. Okay, then, then तो from of, from of equation first. Okay, तो अगर देखिए d phi E equals to, अब जो ई की वैल्यू इसमें हम लोग पुट कर लेंगे, ठीक है, ई की वैल्यू पुट करेंगे तो यहाँ आपको ई की वैल्यू क्या है, one upon four pi epsilon zero Q upon R square, तो phi E, phi E equals to, equals to E की वैल्यू यही पुट करेंगे ना, तो one upon four pi epsilon zero into Q upon R square into D S. Let start, d phi E equal to one upon four pi epsilon zero into Q upon R square, ये यहाँ से हम लोग इक्वेशन सेकेंड से यहाँ पे वैल्यू पुट किए, इंटू क्या है डी एस है, इंटू डी एस हो जाएगा। ओके, देन ये जो डी एस है एरिया ऑफ, एरिया ऑफ क्या है, स्फेरिकल है, स्फेरिकल, तो एरिया ऑफ स्फेरिकल्स क्या होगा, एरिया ऑफ स्फेरिकल्स हम लोग जानते हैं एस इक्वल टू होता है four pi R square. Okay, ये इसकी वैल्यू यहाँ पुट करेंगे, कब करेंगे अभी देखिए ये स्मॉल है ना, तो ऐसे छोटे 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 बहुत ज़्यादा स्मॉल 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 मतलब चारों तरफ ऐसे निकालेंगे तो इसको बिग होगा, तो बड़ा करने के लिए हम लोग इंटीग्रल करेंगे, ठीक है, इंटीग्रल करेंगे बोथ साइड।
बोथ साइड इंटीग्रल्स हो जाएगा। Integral d phi E equals to E, यहाँ से ये जो वैल्यू फिक्स है इसको बाहर कर लेंगे, one upon four pi epsilon zero into Q R square integral D S हो जाएगा। अब देखिए यहाँ से हम लोग आके बता दे रहे हैं आपको, ठीक है। अब देखिए छोटे राशि को जब इंटीग्रल करते हैं तो ये राशि बड़ी हो जाती है, ठीक। तो इसको हम लिख सकते हैं phi E equals to one upon four pi epsilon zero into Q upon R square into ये जो एस है इसको हम लोग कैपिटल एस लिख सकते हैं, मतलब ये छोटी छोटी एरिया करके पूरा बड़ा एरिया हो जाएगा। तो phi E equals to one upon four pi epsilon zero into Q upon R square into ये जो एरिया है, एरिया की भी यहाँ पुट किए हैं, देखिए एरिया ऑफ स्फेरिकल्स यहाँ से देख लीजिए, एरिया ऑफ स्फेरिकल्स क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. देखिए तो फोर पाई से फोर पाई कैंसिल होगा, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल बचेगा, जो बचेगा वही वैल्यू होगा। तो phi E equals to Q upon ये एप्सिलॉन जीरो है, तो ये एप्सिलॉन जीरो, ये इसका प्रूफ डेट है। Okay, I hope you understand. तो अगर वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.